अस्सलाम friends, welcome back to Sitara'z Kitchen. उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार onion rings. अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो फिर आप इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक piyaz ले ली। piyaz आपकी जितनी अच्छी गोल होगी उतनी ही अच्छी होगी। उसको सबसे पहले हमें पील ऑफ करना है, इसका छिलका अच्छे से उतार देना है। तो मेरी piyaz पील ऑफ हो गई है। इसके बाद अब मैं इस piyaz को नीचे शेल्फ़ पे रख के गोल गोल काटूंगी। आप देख रहे हैं मैं बिल्कुल स्ट्रेट गोल काट रही हूँ। अच्छा, अब ये गोल गोल मैंने काट ली। अब इसके अंदर की हमें सारी piyaz निकालनी है और जो भी जितनी भी गोल rings है उसको अलहदा कर देनी है। अब यहाँ पर piyaz के अंदर आप लोगों के पास अलग-अलग साइज़ की rings होंगी, तो जितनी अलग साइज़ की rings होगी कोई बात नहीं, अच्छा है। इसे हम रख देंगे। अब बनाते हैं फिलिंग। सबसे पहले यहाँ पे थ्री टेबल स्पून जितना Cornflour ले लिया है, फिर थ्री टेबल स्पून जितना फ्लावर लिया है मैंने। उसके बाद सॉल्ट ले रही हूँ, Chilli Flakes लूँगी वन टीस्पून जितना, वन टीस्पून जितना Oregano और वन टीस्पून जितना Black Pepper. इसे हम रफ़ मिक्स कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर हम ग्रेजुअली पानी डालेंगे। आप पानी थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा क्योंकि हमें यहाँ पर एकदम इसकी कंसिस्टेंसी अच्छी होनी चाहिए, लाइक ना वाटरी होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा थिक होनी चाहिए। तो जितना पानी रिक्वायर होगा उतना करेंगे। इसके बाद piyaz को हम इस बैटर के अंदर डिप करेंगे। बैटर के अंदर डिप करने के बाद इसे अच्छे से कोटिंग जब मिल जाएगी फिर इसे ब्रेड क्रम्स की कोटिंग दे देंगे। ब्रेड क्रम्स में लगा दूंगी इस पर अच्छे से और फिर इसे साइड पे रख दूंगी। अच्छा, आप इसको बनाने के बाद एक हफ़्ते तक, दो हफ्ते तक स्टोर भी कर सकते हैं डीप फ्रीज़र में डालकर। तो ये ब्रेड क्रम्स की कोटिंग भी हमारे पास हो गई है। इसके बाद यहाँ पर तेल मेरा गर्म हो गया है, इस पर मैं फ्राई कर दूँगी। जब ये गोल्डनिश ब्राउन हो जाएंगे तो उसे मैं टर्न कर दूँगी। टर्न करने के बाद आप देखें कितना प्यारा कलर आता है और ये बिल्कुल जल्दी से बन जाती है अगर आपका तेल गर्म हो। अच्छा, तेल की जो फ्लेम है वो मीडियम पे रखिए, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा लो। तो ये गोल्डनिश ब्राउन हो गया है, इसे मैं टर्न कर रही हूँ, आप देखें, और इसे अब मैं निकाल लूँगी। हमें बस इसका इसी तरह से गोल्डनिश ब्राउन का कलर चाहिए था, ज़्यादा नहीं। तो ये मेरी rings तैयार हैं। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ज़रूर ट्राई करने के बाद मुझे बताइएगा कि कैसे बनी आप लोगों से, और पिक्चर भी डालिएगा कमेंट पे। ओके, thank you friends. उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। Thank you for watching. और हाँ, रेसिपी शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you.